नमस्कार, आप देख रहे हैं चर्चा और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार बलवंत तक्षक। तक्षक साहब, एक बार फिर से हरियाणा का जिला Mewat दहल उठा है। आगजनी की तस्वीरें आपने भी देखी और हमारे दर्शकों ने भी। हुक्मरानों के तरह-तरह के प्रतिक्रम आए, अब आम आवाम जो है वो भी अपना प्रतिक्रम इस पूरी आगजनी ब्रजमंडल यात्रा के दौरान जो हिंसा हुई, जो पथराव हुआ, जो गोलीबारी की बात कही जा रही है और कहा जा रहा है कि 40 के करीब गाड़ियां भी इसमें जला दी गई। तो आपसे जानना चाहूंगा कि और दर्शकों को भी बताना चाहूंगा कि आखिर कब, क्यों, कैसे और किस तरह ये सारी हिंसा की घटना हुई। तो सबसे पहला सवाल तो तक्षक साहब आपसे यही लूंगा कि आखिरकार Mewat जो आज जंग का मैदान बन गया, उसमें इस हिंसा की शुरुआत आखिरकार हुई कहां से?
देखिए सुनील, Mewat क्षेत्र हरियाणा का एकमात्र मुस्लिम बहुल इलाका है।
जी।
Nuh जिले से विश्व हिंदू परिषद और मातृशक्ति दुर्गा वाहिनी की तरफ से ब्रजमंडल यात्रा निकाली जानी थी।
हम्म।
ये यात्रा Nuh से शुरू होकर फिरोजपुर झिरका, झिरका के शिगार गांव तक पहुंचती है।
हम्म।
इस यात्रा के दौरान ही दो गुटों में अचानक पथराव शुरू हो गया।
हम्म। हम्म।
गाड़ियों को आग लगा दी गई।
हम्म।
पुलिसकर्मी भी इस पथराव में घायल हुए हैं।
हम्म।
Nuh के एसएचओ ओमवीर सिंह जख्मी हैं। कुछ अन्य लोग भी इस पथराव में घायल हुए हैं।
हम्म।
और देखते ही देखते दो घंटे के भीतर Nuh शहर में पूरे शहर में हिंसा फैल गई और दुकानें बंद करनी पड़ी और पुलिस को हिंसा को रोकने की कोशिशों में आ, कामयाबी नहीं मिली तो दूसरे जिलों की पुलिस को भी Nuh के लिए बुला लिया गया है।
हम्म। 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 जी, मैं आपको यहाँ पर यह भी क्लियर कर दूं कि Mewat को Nuh कहा जाता है क्योंकि कुछ वक्त पहले सरकार ने Mewat को जिला Nuh नाम चेंज कर दिया था, क्योंकि अक्सर अब नाम चेंज करने का चलन हो चुका है।
जी जी जी
लेकिन तक्षक साहब, मुख्य मुद्दे पर आऊंगा।
हम्म हम्म जी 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 जी
अब जो हालात हैं उनसे निपटने के लिए क्या कुछ योजना जो है वो बनाई जा रही
सुनील, दूसरे जिलों से तो Nuh में पुलिस बुलाई ली गई है।
है? जी।
दो दिन के लिए इंटरनेट बंद कर दिया गया है।
हम्म।
दो अगस्त तक इंटरनेट Nuh जिले में Mewat क्षेत्र में बंद रहेगा। धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है। जिले की सीमाएं सील कर दी गई हैं ताकि उपद्रवियों पर दूसरी तरफ से लोग आके उस हिंसा को ना भड़का सकें और पुलिस ने तो सख्ती से हिंसा को दबाने की कोशिशें शुरू कर दी।
हम्म। आप बार-बार पुलिस का जिक्र करें तक्षक साहब, तो बाहरी जिलों से भी कहते हैं, आप बता रहे हैं कि पुलिस टीमें बुलाई गई हैं, तो कितनी कंपनियां बुलाई गई हैं अब तक Nuh में?
जी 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 हाँ जी हाँ। हिंसा को काबू करने के लिए दस पुलिस की कंपनियां Nuh में बुलाई गई हैं, यानी कि फरीदाबाद, पलवल और रेवाड़ी ज़िले जो आसपास लगते हैं Nuh के, वहाँ से पुलिस फोर्स को बुलाया गया है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं सुनील, ये पुलिस फोर्स क्यों बुलाई गई है?
हम्म।
देखिए कि वहाँ दहशत का माहौल है, भय का माहौल है, लूटपाट की भी कुछ घटनाओं की खबर है, हालांकि अधिकारियों ने पुष्टि नहीं की, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि दो लोगों की हिंसा में मौत हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
व्यापारियों ने डर के वजह से, लूटपाट की वजह से अपनी दुकानें बंद कर दी और देखते ही देखते शहर पूरी तरह से बंद हो गया, पुलिस छावनी बन गया।
हम्म। हम्म।
उपद्रवियों ने पत्थरबाजी की, पुलिस पर भी की, वहां आते जाते वाहनों पर भी पथराव किया गया और करीब 40 कारों के अलावा कुछ बसें, स्कूटर, स्कूटी और दूसरे वाहन भी आग की भेंट कर दिए गए।
हम्म। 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 हम्म।
यात्रा के दौरान जिस हिंसा की उम्मीद नहीं थी, जहां कहा, कहा गया था कि ये यात्रा शांतिपूर्ण तरीके से चलेगी, ऐसी हिंसा होगी, ऐसी कल्पना शायद राज्य सरकार ने या Nuh क्षेत्र के लोगों ने नहीं की होगी।
हम्म। अच्छा, दूसरी तरफ तक्षक साहब, आप भी बरसों से देखते आ रहे हैं राजनीति को भी, जब भी कोई घटनाक्रम ऐसा होता है या हिंसा होती है या कोई भी समाज में मंदभागी घटना होती है तो राजनीति शुरू हो जाती है।
जी। हम्म हम्म।
तो इस पर हरियाणा की सरकार और सियासतदानों का क्या कुछ प्रतिक्रम आ रहा है?
देखिए, अभी विपक्ष की प्रतिक्रिया तो आनी है सुनील, लेकिन मुख्यमंत्री मनोहर लाल के ओएसडी ने कहा है कि पुलिस अपना काम कर रही है।
जी। हम्म। हम्म।
लोगों से अपील की गई है कि वो अपने घरों में रहें ताकि उपद्रवियों के या असामाजिक तत्वों के खिलाफ पुलिस को कार्रवाई करने में कोई बाधा ना आए।
हम्म।
उन्होंने ये भी कहा है कि आसपास के ज़िलों की पुलिस Nuh पहुंच चुकी है और हिंसा को काबू करने की पूरी कोशिशें की जा रही है।
हम्म।
पुलिस अपना काम करेगी, जो भी दोषी होंगे उनके खिलाफ कार्रवाई होगी।
अच्छा तक्षक साहब, इसी मसले के संबंध में एक और वीडियो भी इस वक्त काफ़ी चर्चा में है।
जी जी।
बजरंग दल के गोरक्षक हैं मोनू मानेसर, उनका एक वीडियो कुछ घंटे पहले इस ब्रजमंडल यात्रा से पहले सामने आया था, तो उसको लेकर अब जो वायरल हुआ है तो उसमें क्या कुछ कहा गया था वो भी आप अपने दर्शकों को एक बार बता दें।
जी जी। हम्म हम्म। यात्रा से पहले मोनू मानेसर उर्फ मोहित यादव ने एक वीडियो वायरल किया था।
जी। हम्म।
वे बजरंग दल गोरक्षा के प्रमुख हैं।
हम्म।
उन्होंने कहा था कि ये यात्रा 31 जुलाई को Nuh से शुरू होगी और फिरोजपुर झिरका के शिगार तक जाएगी।
हम्म। हम्म।
उन्होंने लोगों से अपील की थी कि वो बढ़ चढ़ कर इस यात्रा में हिस्सा लें और Mewat क्षेत्र के मंदिरों में भी माथा टेकने के लिए पहुँचें।
हम्म।
वो खुद भी इस यात्रा में शामिल होंगे, अपनी टीम के साथ इस यात्रा में आएंगे।
हम्म।
और जब ये वीडियो वायरल हुआ तो राजस्थान में भरतपुर जिले की पुलिस मोनू मानेसर को गिरफ्तार करने के लिए वहां पहुंच गई।
हम्म।
हालांकि वो इस यात्रा में शामिल नहीं हुए, पुलिस उनकी गिरफ्तारी की तलाश में थी।
हम्म।
अब हिंसा भड़क गई, उनके वीडियो जारी वायरल हुए, लेकिन वो खुद इस यात्रा में पहुंचे नहीं। सुनील।
अच्छा, दूसरी तरफ वो तो नहीं पहुंचे लेकिन पुलिस तलाश रही है एक मामले में, वो मामला क्या है?
हम्म हम्म। ये मामला सुनील ये है कि राजस्थान में भरतपुर ज़िले के दो युवकों को पीट पीट कर मार दिया गया था।
हम्म। जी।
ये दोनों अल्पसंख्यक समुदाय से थे, जुनैद और नासिर।
हम्म। हम्म।
इन पर गो तस्करी के आरोप थे। इनको अधमरी हालत में पुलिस के हवाले करने की कोशिश की गई थी, लेकिन बाद में इनको एक बोलेरो गाड़ी में भिवानी जिले के लोहारू क्षेत्र में लाया गया और वहाँ बोलेरो गाड़ी को आग लगा दी गई।
हम्म। हम्म।
इसमें दोनों जो इनमें से एक की मृत्यु हो चुकी थी, दूसरा अधमरी हालत में था और इनकी जली हुई एक बोलेरो गाड़ी से इनकी लाशें बरामद हुई थी।
जी जी। हम्म। हम्म।
कुछ लोगों को पुलिस ने इसमें नामजद किया था और मोनू मानेसर भी हत्या के आरोपियों में से एक है।
हम्म।
पुलिस ने उसको गिरफ्तार करने की कोशिश की थी, लेकिन पिछले पाँच महीने से मोनू मानेसर फरार है और पुलिस की गिरफ्त से बाहर है।
हम्म। अच्छा, मोनू मानेसर के एक वीडियो का जिक्र हमने पहले भी किया, तो ब्रजमंडल यात्रा के संबंध में क्या मोनू मानेसर का कोई बयान सामने आया था?
जी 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 जी। उसने इसी ब्रजमंडल यात्रा के संबंध में कहा था कि इकतीस जुलाई को ये यात्रा शुरू होगी और Mewat क्षेत्र के सभी मंदिरों में होते हुए जाएगी तो लोग उसमें अपना माथा टेकेंगे, अपना माँ से आशीर्वाद लेंगे मंदिर में।
जी। हम्म। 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 हम्म।
और लेकिन फिरोजपुर झिरका Nuh से ये यात्रा जब फिरोजपुर झिरका के लिए शुरू हुई तो Nuh शहर में अचानक इस यात्रा पर पथराव शुरू हो गया।
हम्म। जी। हम्म।
दो गुटों में टकराव हुआ और उस टकराव का नतीजा यह है कि 40 से ज़्यादा गाड़ियां फूंक दी गई और कई लोग जख्मी हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी जी। तो अब इस इस मसले पर तक्षक साहब आने वाले वक्त में क्या कुछ हो सकता है?
जी। हम्म। आने वाले वक्त में देखिए पुलिस की दस कंपनियां पहुंचेंगी। सबसे पहली प्राथमिकता तो होगी हिंसा पर काबू पाया जाए, Nuh क्षेत्र में शांति स्थापित हो, जो इस मामले में असामाजिक तत्व हैं उनकी गिरफ्तारियां हों और जो इस हिंसा को भड़काने वाले लोग थे उनके खिलाफ पुलिस सख्ती से कार्रवाई करे तो आने वाले दिनों में बहुत सी गिरफ्तारियां होंगी, बहुत से लोगों के खिलाफ मुकदमे चलेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और उधर राजस्थान पुलिस जो कई दिनों से मोनू मानेसर की गिरफ्तारी की फिराक में है, अब वो भी अपनी गतिविधियां तेज कर देगी, क्योंकि दो मुस्लिम युवकों की हत्या का आरोप मोनू मानेसर और उनके कुछ साथियों पर है।
हम्म।
देखना ये होगा कि Nuh जो है, जो आज हिंसा की आग में जल रहा है, झुलस रहा है, वहाँ कब तक पुलिस और प्रशासन शांति स्थापित कर पाता है।
हम्म। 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 बिल्कुल, शांति की अपील प्रशासन भी कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ जो Mewat जंग का मैदान बन चुका है, अब देखने वाली बात होगी कि कब वहां पर शांति पूरी तरह आती है, क्योंकि दो दिन के लिए जो है इंटरनेट भी बंद है और 144 भी लगा दी गई है। लेकिन फिलहाल तक्षक साहब, कुछ अहम सवालों का जवाब इस मसले पर हमें देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जी।
शुक्रिया सुनील जी।